अस्सलामुअलैकुम friends, welcome to Deeba's kitchen. आज के इस वीडियो में मैं आपको Ramzan special creamy fruit chaat बनाना सिखाऊंगी। ये बहुत ही यम्मी होता है खाने में और काफ़ी ईज़िली बनके तैयार हो जाता है। इसका बिल्कुल अलग सा कस्टर्ड की तरह फ्लेवर आता है। इस चाट के अंदर मैं caramel sauce ऐड करूँगी, जिससे कि आपके चाट में चार चांद लग जाएंगे। तो caramel sauce बनाने के लिए मैंने यहाँ पे two to three tablespoon sugar लिया है, उसे मैंने मेल्ट कर लिया है बिल्कुल लो फ्लेम पे। मैंने पैन में Sugar डाल के उसे बिल्कुल लो फ्लेम पे इसी तरह से छोड़ दिया था, वो धीरे धीरे अपने आप मेल्ट हो जाएगा। उसके बाद जब ये हल्का सा मेल्ट हो गया तो मैंने इसे चलाया। इसे आपको लगातार नहीं चलाना है, वरना जो Sugar है वो क्रिस्टलाइज हो जाएगा। तो बस हल्का सा बीच बीच में चला दे। फिर जब इसका कलर अच्छे से चेंज हो जाए तब आप इसके अंदर वन टीस्पून Butter डाल के इसे अच्छे से मिक्स करें। जब Butter अच्छे से मेल्ट हो जाए, बिल्कुल इसके अंदर मिक्स हो जाए, तब आप इसके अंदर अमूल का fresh cream ऐड करें। तो मैं यहाँ पे अमूल का fresh cream थोड़ा थोड़ा करके ऐड कर रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे लगभग two to three tablespoon cream add किया है। इसे थोड़ा थोड़ा डाल के इसे बिल्कुल अच्छे से मिक्स करिए जब तक कि ये बिल्कुल इस तरह से क्रीमी कंसिस्टेंसी में ना आ जाए। आप इसे स्टोर करके काफ़ी दिनों तक रख सकते हैं। आइए अब fruit chaat बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे अमूल का fresh cream यूज़ किया है। इसे मैंने कुछ देर के लिए फ्रिज में रख दिया था। इसमें मैंने वन tbsp sugar add किया है। Sugar आप चाहे तो अवॉइड भी कर सकते हैं, पर मैं हल्का सा Sugar डालना प्रीफर करती हूँ। उसे डाल के मैंने इसे कुछ देर विस्क किया है अच्छे से। उसके बाद मैं इसके अंदर Chat masala ऐड कर रही हूँ। Chat masala डाल के आप इसे अच्छे से मिक्स करें और इसे एक साइड में रख दें। अब आप अपने पसंद के कोई भी Fruits ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे अंगूर, केला, अनार और सेब लिया है। इन सारी चीज़ों को मैंने कट कर लिया है। फिर आप इसे एक सर्विंग कंटेनर में डाल के अच्छे से मिक्स करिए। फिर ऊपर से क्रीम डालिए, जो मैंने अभी मिक्स करके रखा था वो वाला, उसे डाल के अच्छे से आप इसको मिक्स करिए। उसके बाद आप इसके ऊपर caramel sauce से इस तरह से डिज़ाइन बना लीजिए, या फिर आप caramel sauce को हल्का हल्का डिज़ल भी कर सकते हैं स्पून से, अगर आपके पास पाइपिंग बैग ना हो तो। उसके बाद आप इसे फ्रीज़ में रख दीजिए और इसे ठंडा ठंडा सर्व कीजिए अपने मेहमानों को, अपने बच्चों को। बहुत ही यम्मी लगता है, बिल्कुल कस्टर्ड वाला फ्लेवर आता है इसके अंदर। Caramel sauce से इस पर एक अलग सा फ्लेवर आ जाता है। तो आप इस Recipe को ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लग रही हैं। इस रमज़ान में बहुत सारी यूनिक रेसिपीज़ आपके लिए लेकर आ रही हूँ, तो उसके लिए आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए।